नमस्कार, Bk Business Idea चैनल में आपका स्वागत है। इस video में हम बात करेंगे floor cleaner banane ka tarika। Channel को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन घंटी दबा दे, जिससे कोई भी video बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। देख लीजिए रॉ मटेरियल क्या क्या लगेगा। एस एल एस लिक्विड 300 ग्राम, सोडियम बाइकार्बोनेट मीठा सोडा 100 ग्राम, साल्ट 100 ग्राम, टीनोपॉल 100 ग्राम, वाटर 400 ग्राम, परफ्यूम इच्छा अनुसार। बनाने का तरीका, सबसे पहले साल्ट लेंगे हम, तो साल्ट हमें पहले 50 ग्राम लेना है। हम 100 ग्राम साल्ट यूज कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें 50 ग्राम साल्ट लेना है और उसके बाद उसमें वाटर, और इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। अब इसमें हम टीनोपोल डालेंगे। अगर आपके पास C B S X powder है तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से हम मिलाएंगे। और इसके बाद मीठा सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट, इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। और इसके बाद एस एल एस लिक्विड, अब इसे डालने के बाद में अच्छी तरह से हम मिलाएंगे। और उसके बाद जो हमारे पास साल्ट बचा होगा, 50 ग्राम हमने यूज किया है और 50 ग्राम अब बचा हुआ है। तो देखिए कहीं कहीं वाटर मीठा होता है, कहीं कहीं खारा होता है। तो जहाँ पर मीठा पानी रहेगा वहाँ पर तो साल्ट और हमें ऐड करना पड़ेगा, इसमें डालना पड़ेगा। लेकिन कहीं कहीं ऐसा होता है कि खारा पानी होता है तो वहाँ अपने हिसाब से आप साल्ट डालिएगा। जैसे अब यह देखिए मैंने मिलाया है, अब यह मेरा पूरी तरह से थिक हो गया है। इसमें मैं थोड़ा सा ही साल्ट डालकर आपको दिखाऊंगा, नहीं तो अब इसमें मुझे आवश्यकता नहीं है साल्ट डालने की, समझ गए ना। जैसे यह अब देखिए थिक हो गया है, क्योंकि यहाँ का पानी खारा है, मीठा नहीं है। मीठा पानी रहेगा तो थोड़ा सा साल्ट इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए आपको इस तरह से, अगर आपका थिक नहीं हुआ है, गाढ़ा नहीं हुआ है, तो आप इसमें बाद में साल्ट ऐड कर सकते हैं। समझ गए? अब यह देखिए floor cleaner, न इसका कोई आपको पीएच मेंटेन करना पड़ेगा, न ये किसी भी प्रकार से आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, न आपको नुकसान पहुंचाएगा, न फर्श को नुकसान पहुंचाएगा। इससे आप कोई भी फर्श साफ कर सकते हैं। यह सफाई के साथ साथ बहुत ज़्यादा मात्रा में झाग बनाएगा और यह हाई क्वालिटी का floor cleaner है। आप इसे अब देखिए यूज कैसे करना है। आप थोड़ा सा इसे लीजिए और इसमें आप वाटर ऐड कर दीजिए। जैसे आपको अगर एक बाल्टी बनाना है तो आप उसमें 200 ग्राम ऐड करेंगे यह, और उसके बाद आप उसमें पानी डाल दीजिए और यह देखिए पतला लिक्विड बनकर तैयार हो गया। इससे अपना आप फर्श साफ कर सकते हैं और यह झाग बहुत ज़्यादा बनाएगा और यह सफाई भी बहुत ज़्यादा करेगा। अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। आप अगर इसका बिजनेस करना चाहते हैं बिजनेस भी कर सकते हैं, अपने यूज के लिए बनाना चाहते हैं अपने भी यूज करने के लिए बना सकते हैं। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अब इसमें आपके मन में आ रहा होगा कि टीनोपाल इसमें क्यों यूज हुआ है, तो देखिए टीनोपाल एक प्रकार का एसिड होता है, यह क्लीनिक एजेंट है। जैसे वाइट कपड़े कैसे इससे चमकते हैं, यह कपड़ों में जितना भी गंदगी रहता है उसको निकालने में बहुत मदद करता है। तो यह सब कपड़ों से निकालेगा, लेकिन वाइट कपड़ा जो होता है उसमें वह ज़्यादा दिखाई देता है। अगर रंगीन कपड़ा है तो उसमें ज़्यादा दिखाई नहीं देगा, लेकिन अगर वाइट कलर का कपड़ा है तो उसमें यह ज़्यादा दिखाई देता है। तो यह गंदगी को साफ़ करने के लिए बहुत बढ़िया होता है टीनोपॉल। सोडियम बाइकार्बोनेट मीठा सोडा, यह भी एक क्लिनिक एजेंट है। अब मैंने इसमें यह क्यों यूज किया है मीठा सोडा, जिससे यह ज़्यादा से ज़्यादा झाग बनाए और सफाई करे। अगर हम इसमें सोडा एस मिलाते तो उतना बढ़िया वह काम नहीं करता, क्योंकि यह खारे पानी में भी काम करेगा। समझ में आ गया? अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। video पसंद आए हो तो चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन घंटी दबा दे, जिससे कोई भी video बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। video देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।